नमस्कार, आज हम बनाएंगे हांडी काला चना। देखिए, छोले, चने, दालें, इन सब का मज़ा तो तभी आता है जब ये सब मंदी मंदी गैस पर हांडी में पकते हों, मिट्टी के बर्तन में पकते हों। तो ये चना भी कुछ ऐसा ही है। इसे हमने बिना घी, तेल, लहसुन, प्याज के बनाया है। ये एकदम सात्विक है और पंचतत्वों से भरपूर है। तो चलिए शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे हम एक हांडी। उसके अंदर मैंने रात को जो चना सोक कर दिया था वो इसके अंदर डाला है। ये चना करीब वन इन the half कटोरी है। अब हम इसके अंदर डाल देंगे तीन कटोरी पानी। और क्योंकि चनों के अंदर कोई फॉर्म इतना ज़्यादा बनता नहीं है तो इसे हम आराम से ढक के पका सकते हैं। तो इसे ढक देंगे हम एक प्लेट से और इसे करीब तीस से पैंतालीस मिनट के लिए पकने देंगे। तीस से पैंतालीस मिनट हो गए हैं। अब इन्हें हम चेक कर लेते हैं कि ये पके हैं या नहीं। पर ये अभी पके नहीं हैं क्योंकि देखिए प्रेस करने पर मुझे जोर लगाना पड़ रहा है। लेकिन अब इस स्टेज के ऊपर इसमें हम डाल देंगे एक और आधी छोटी चम्मच मोटा नमक और चौथाई चम्मच हल्दी, चौथाई चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच जीरा। अब इसके बाद आप चाहें इसे ढक के पकाएं या फिर खुले में पकाएं। मैं इसे ओपन में पका रही हूँ ताकि इसके अंदर पंचतत्वों का समावेश भी हो जाए। अब पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। अब इन्हें हम वापस से चेक कर लेते हैं कि ये गले हैं या नहीं। लेकिन इस बार देखिए हमारे ये चने गल गए हैं। अब हम इन्हें एक प्लेट से ढक देंगे ताकि ये थोड़े और गल जाएंगे। इस बीच में हम तैयार कर लेते हैं इनमें लगने वाला तड़का। इसके लिए मैंने लिया है दो टमाटर, एक हरी मिर्च और एक छोटा अदरक का टुकड़ा। इन सभी चीज़ों को काट के हम मिक्सर ग्राइंडर में डाल लेंगे और साथ ही डाल देंगे दो टेबलस्पून सूखे नारियल का पाउडर। यह जो सूखा नारियल है यह ऑयल के ऑल्टरनेट के रूप में और गुड फैट के रूप में काम करेगा। और आज पिसकर अभी हमारी ग्रेवी तैयार है। इस ग्रेवी को हम इन चनों के अंदर ही डाल देंगे। चमचे की सहायता से थोड़े से चनों को हम फोड़ देंगे। अगर हांडी के अंदर आप चने नहीं फोड़ पा रहे हैं तो एक कटोरी में निकाल करके इन्हें थोड़ा सा चमचे की सहायता से मैश कर लें और वापस ग्रेवी के अंदर ही मिला दें। ऐसा करने से हमारी ग्रेवी थोड़ी सी थिक हो जाती है। अब हम इसमें मिला देते हैं कुछ और मसाले। दो छोटी चम्मच हरा धनिया पाउडर, वन फोर्थ टी स्पून हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च मिला देंगे।
अब इसे हम सात से आठ मिनट के लिए ढककर पकने देंगे। देखिए, अब हम इसे आठ मिनट बाद में वापस चेक कर लेते हैं। अभी हमारी सब्ज़ी पूरी बन गई है, लेकिन मेरी सब्ज़ी में थोड़ा सा पानी ज़्यादा हो गया है, तो इसे मैं थोड़ा और पकने दूंगी ताकि ये पानी सूख जाए। पाँच सात मिनट बाद देखिए ये पानी सूख गया है, रेशा हमारा लगवा लगवा हो गया है। लेकिन अभी रुकिए, अभी सब्ज़ी पूरी नहीं बनी है। अभी इसके अंदर हम डालेंगे अपनी एक सीक्रेट प्लेट। इस सीक्रेट प्लेट में मेरे पास है चॉप्ड करी लीव्स, ग्रेटेड आंवला और थोड़ा सा गुड़ का पाउडर। इन तीनों ही चीज़ों को हम इस सब्जी के अंदर मिला देंगे, लेकिन इसे हम अब आग पर नहीं पकाएंगे, बस का स्वाद इस हांडी के चनों के अंदर मिल जाए। इस हांडी को हम प्लेट से ढक देंगे ताकि अपनी ही भाप के अंदर इन तीनों चीज़ों का स्वाद इस हांडी के चनों के अंदर मिल जाए। अब पाँच मिनट बाद के अंदर हमारे चने बिल्कुल तैयार हैं। इसे हम एक छोटी हांडी में निकालेंगे, धनिया पत्ती से सजाएंगे और सर्व करेंगे। तो ऐसी और रेसिपीज़ के लिए आप चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, सदा मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।